Hello friends, welcome to study everyday with Vijay sir. दोस्तों आज हम video में बात करेंगे maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं आपको, हम जो आपको पार्ट वाइज video बता रहे हैं maths के लिए, आपको मैथमेटिक्स ट्रिक इन हिंदी आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और रीजनिंग के ट्रिक भी आप हमारे देख सकते हैं जो पार्ट वाइज हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हम वही प्रश्नों को कराते हैं जो सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं और एग्जाम में पूछे गए प्रश्न होते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है आज के video में कि माता की आयु उसके पुत्री की आयु का सात गुना है, पाँच वर्ष बाद उनके आयु का योग पचास वर्ष हो जाएगा, तो पुत्री की वर्तमान आयु बताइए। यहाँ पे देखिए दोस्तों, पुत्री और माता, पुत्री की मान लीजिए अगर एक वर्ष है तो माता की सात वर्ष होगी, क्योंकि क्या है, माता क्या है उसके पुत्री की आयु का सात गुना यहाँ पर दिया हुआ है, यानी पुत्री की एक आयु है तो माता कितनी हो जाएगी, सात वर्ष हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन पे देखिए, ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। अब क्या है, पांच वर्ष बाद उनकी आयु का योग पचास वर्ष हो जाता है। पांच वर्ष बाद पूछ रहा है, यानी कि यहाँ पर देखिए एक अनुपात सात दिया हुआ है। ठीक है, पांच वर्ष बाद पूछ रहा है, इसमें अगर हम पांच जोड़ देते हैं, इसमें हम पांच जोड़ देंगे क्योंकि पांच वर्ष बाद पूछ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, पांच एक छः हो जाएगा और ये सात पांच बारह हो जाएगा। ठीक है, उनके आयु का पचास वर्ष हो जाता है, तो पुत्री की वर्तमान आयु ज्ञात करिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो आप यहाँ पर गलती क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं। क्यों? क्योंकि पांच वर्ष बाद पूछा गया तो आप प्लस कर देते हैं, जो कि ये गलत है दोस्तों। इसीलिए आपके एग्जाम में स्टूडेंट हमेशा गलत करके आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या पूछा है, गुना। गुना मतलब होता है गुणा दोस्तों, ठीक है, गुना मतलब होता है गुणा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे पांच का मल्टीप्लाई करना है। पांच, पहला ऑप्शन देखेंगे, पांच वर्ष दिया हुआ है तो पांच का मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पर गुना शब्द दिया हुआ है, इसमें भी पांच का मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि पांच वर्ष बाद गुना है यानी गुने करेंगे। तो पुत्री कितनी हो जाएगी दोस्तों, यहाँ पर पांच हो जाएगी और यहाँ पे माता क्या हो जाएगी, पांच सते पैंतीस वर्ष हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आपका पांच का गुना हो जाएगा, पांच वर्ष और पैंतीस वर्ष हो जाएगा। अब क्या पूछा गया, पांच वर्ष बाद, पहले गुना कर लेंगे ऑप्शन का, इसके बाद अब ऐड करेंगे पांच वर्ष बाद, पहले आयु का ऑप्शन में गुना कर देंगे, पांच पैंतीस आ गया। अब पांच वर्ष बाद पूछ रहा है, अब आप करेंगे क्या, प्लस कर दीजिए, तो आपका पांच पांच दस आएगा, इसमें भी पांच प्लस करेंगे तो चालीस आ जाएगा। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उनके आयु का योग पचास वर्ष है, अगर हम पुत्री की आयु को और माता की आयु को जोड़ दें तो पचास वर्ष हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर पांच वर्ष यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगर इसी प्रकार ऑप्शन नंबर बी में देखिए छह वर्ष हो रहा है, अगर ऑप्शन ए सही है तो हमें अगला करने की जरूरत नहीं है ऑप्शन को। अगर हम फिर भी समझाए दे रहे हैं आपको, जैसे छह वर्ष दिया है ना, एक और सात का दिया हुआ है, ठीक है, छः बस दिया, छः का मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर छः सते बयालीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर पाँच जोड़ेंगे, यहाँ पे भी हम पाँच जोड़ेंगे क्योंकि गुना शब्द है तो गुणा कर दिए हैं ऑप्शन में, तो अगर पाँच छः ग्यारह हो जाएगा, बयालीस पाँच कितना होता है दोस्तों, सैंतालीस और ग्यारह तो पचास से फिफ्टी अप हो जाता है, पचास ऊपर हो जाता है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए सही होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपके बैंक और एसएससी और आपके RAILWAY में पूछे जाते हैं। किसी विद्यालय में पुरुष कर्मचारियों का औसत वेतन पाँच सौ बीस रुपये है तथा महिला कर्मचारियों का औसत वेतन चार सौ बीस रुपये है। यदि संपूर्ण औसत वेतन पाँच सौ रुपये हो तो पुरुष एवं महिला वेतन का अनुपात होगा। बहुत ही आसान ट्रिक है, इसको दोस्तों एलिकेशन ट्रिक द्वारा सॉल्व करते हैं। कौन सा ट्रिक है? एलिकेशन ट्रिक। ध्यान कीजिए, एलिकेशन ट्रिक द्वारा इस, इस टाइप के क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। क्या है? एलिकेशन ट्रिक। ये ध्यान दीजिए, इस टाइप के क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो एलिकेशन ट्रिक द्वारा सॉल्व किया जाता है। एलिकेशन ट्रिक क्या है, चलिए आइए हम आपको बताते हैं। यहाँ पर मेल में देखिए कितना वेतन, औसत वेतन कितना दिया, पाँच सौ बीस दिया हुआ है। फीमेल में देखिए यानी महिलाओं में कितना दिया हुआ, चार सौ बीस दिया हुआ है। अब एलिकेशन ट्रिक क्या है, बीच में लिखते हैं क्या, औसतन एवरेज, यानी जो दोनों में हो, औसत एवरेज यानी संपूर्ण औसत एवरेज कितना दिया, पाँच सौ रुपये, तो बेस को बीच में लिख लेंगे। अब देखिए क्या है, एलिकेशन ट्रिक इसे कहते हैं। ये आपका इसमें अगर अंतर करेंगे तो पाँच सौ में से चार सौ बीस को माइनस करेंगे कितना जाएगा, अस्सी आ जाएगा। ठीक है, पाँच सौ में पाँच सौ बीस का माइनस करेंगे कितना जाएगा, बीस आ जाएगा। अब यहाँ पे अनुपात कितना बन गया आपका, यहाँ पे अनुपात देखिए कितना बन गया, अस्सी अनुपात बीस का, यानी कि पुरुष एवं महिला वेतन का अनुपात कितना होगा, अस्सी अनुपात बीस। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, उम्मीद करता हूँ, उम्मीद करता हूँ ऐसे क्वेश्चन आपकी एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आप सॉल्व कर लेंगे। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर देखिए कि एक गांव खुटहा में प्रतिवर्ष बीस प्रतिशत बच्चों की वृद्धि होती है। यदि वर्ष दो हज़ार पाँच में बच्चों की संख्या एक हज़ार हो तो वर्ष दो हज़ार आठ में बच्चों की संख्या होगी। दोस्तों एक गांव का नाम लिखा हुआ है खुटहा गांव में प्रतिवर्ष बीस प्रतिशत बच्चों की वृद्धि होती है। यदि वर्ष दो हज़ार पाँच में बच्चों की संख्या एक हज़ार हो तो वर्ष दो हज़ार आठ में बच्चों की संख्या क्या होती है। दोस्तों अब आप गलती, स्टूडेंट हमेशा गलती क्या करते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा यही गलती होती है कि चक्रवृद्धि ब्याज का उपयोग कर देते हैं, जो कि सरासर गलत है। वो ऑप्शन आपका आंसर आ जाता है लेकिन ये गलत आता है। इस टाइप के क्वेश्चन में ट्रिक हम आपको बता रहे हैं, इजीली ट्रिक बता रहे हैं, ठीक है, जिससे आपका आंसर गलत नहीं आएगा कंपटीशन में, कोई भी कंपटीशन हो। क्या है, अब देखिए यहाँ पे लाभ प्रतिशत और प्रॉफिट ही तो पूछा गया है, सिंपल सा क्वेश्चन है, लाभ प्रॉफिट प्रतिशत। अगर आपको इसके और भी क्वेश्चन और बेसिक जानना है तो हमारे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, तो प्लेलिस्ट में आप video देख सकते हैं। चलिए इसको आप सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। इसमें ऑप्शन लिखा नहीं गया है, ठीक है, ये ऑप्शन मैंने लिख दिया है। ठीक है, अब ध्यान से देखिए, एक हज़ार आप क्या दिया हुआ है, संख्या की वृद्धि दी हुई है। ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे क्या, यहाँ पे देखिए प्रतिवर्ष बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, यानी कि एक सौ बीस कर लेंगे, सौ में बीस जोड़ लेंगे, बटे में हंड्रेड कर लेंगे। ठीक है, ये ट्रिक आपको मालूम है, नहीं मालूम हमारे प्लेलिस्ट में आप video देख सकते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज रिलेटेड सी आई एस आई के सारे वीडियोज बहुत सारे हैं आपके, प्रतिशत और हानि प्रतिशत वाले, बट्टा प्रतिशत वाले आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए, यदि वर्ष दो हज़ार पाँच में बच्चों की संख्या एक हज़ार हो तो वर्ष दो हज़ार आठ में बच्चों की संख्या होगी। यहाँ पे वर्षों में अंतर कितने का है, पाँच और आठ, यानी कितने अंतर हो गए, तीन वर्ष, यानी कि हमें कितने वर्ष का निकालना, तीन वर्ष का। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई क्या करेंगे हम, ठीक है, मल्टीप्लाई क्या क्या करेंगे, वन ट्वेंटी कर लेंगे, ठीक है, बटे हंड्रेड करेंगे। ठीक है, मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी करेंगे बटे में हंड्रेड कर लेंगे, क्योंकि तीन वर्ष के लिए पूछा गया है तो तीन बार मल्टीप्लाई हंड्रेड कर लेंगे। ठीक है, अब आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, एक दो जीरो गया, एक दो जीरो गया, एक दो जीरो गया, एक दो जीरो गया, बटे बचे कितने, एक दो, इसको भी फिनिश हो गया, जीरो सारे फिनिश, यानी कि बचा कितना आपका, बारह मल्टीप्लाई बारह मल्टीप्लाई बारह। अब बारह का क्यूब क्या होता है दोस्तों, बारह का क्यूब क्या होता है, जल्दी बताइए, फास्ट एंड फॉरवर्ड। तो आपका कितना होता है, सत्रह सौ अट्ठाईस होता है। क्या ऑप्शन में आपके सत्रह सौ अट्ठाईस दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, तो चौथा ऑप्शन डी सही होगा, नॉट नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों जिस क्वेश्चन का बेसब्री से इंतजार था वो क्वेश्चन आ गया है, जो आपके थंबनेल में या डिस्प्ले में आप देखे होंगे। जैसे video प्ले करे हैं, पहले ये क्वेश्चन दिखाई दिया होगा तभी आप इस video को देख रहे हैं। इस क्वेश्चन के लिए आप तीन क्वेश्चन देख चुके हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, यदि बीस महिलाएं दस दिन में दो सौ मीटर सड़क का निर्माण करती हैं तो दस महिलाएं सौ मीटर सड़क बनाने में कितना दिन लगाएंगी। बहुत ही आसान है, लेकिन अमूमन गलती स्टूडेंट क्या करते हैं, जैसे बीस महिलाएं दस दिन में दो सौ मीटर का सड़क निर्माण करती हैं तो क्या करेंगे, दस महिलाएं कितने मीटर करेंगे, ये दस दिन जो हुआ ना, जब समय भी आपका क्या महिलाएं भी आधी हो रही हैं और डिस्टेंस भी सौ दो सौ मीटर सड़क का निर्माण तो यहाँ सौ मीटर हो रहा है, आधा हो रहा है, तो नॉर्मली क्या करते हैं पाँच दिन, यानी कि कम टाइम बचाने के लिए उसको आधा कर देंगे, दिन को भी पाँच दिन में टिक लगाकर चले जाते हैं। फिर बताएंगे एग्जाम में नंबर कम आया है मेरा, नंबर कम आया है। अरे भैया, जब आप सही तरीके से सॉल्व नहीं करेंगे तो नंबर कम आएगा ही आपका। ठीक है, अब सही तरीका क्या है समझ लीजिए, ये video देख रहे हैं ना, तो अब आपको ये गलती नहीं होगी, वो नंबर पक्का होगा। कैसे, फार्मूला क्या है, फार्मूला जैसे जान लीजिए, फर्स्ट क्या होता है, फार्मूला आपका सही होना चाहिए दोस्तों। फार्मूला सही है तो आप सही टिक करेंगे और सही नंबर मिलेगा। फार्मूला क्या है, एम वन डी वन बटे W one equal to एम टू डी टू बटे डब्ल्यू टू, ठीक है। ये इस फार्मूले के आप हमारे प्लेलिस्ट में वर्क एंड time distance का video देख सकते हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चन कराया मैंने, फुल बेसिक चीज़ें बताई गई हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। एम वन, पहले देखिए बीस महिलाएं दस दिन में दो सौ मीटर करती हैं। बीस एम वन यानी कि मेन या वोमेन, ठीक है, तो कितना करेंगे, बीस कर लीजिए। डी वन यानी दिन, यानी कि दस दिन लग रहा है। डब्लू यानी वर्क कितना हो रहा है, दो सौ मीटर का काम हो रहा है, बराबर कर दीजिए। एम टू यानी कि दस महिलाएं मल्टीप्लाई डी टू कितने दिन, डी टू तो हमें निकालना ही है, बटे में कितने का वर्क कितना हो रहा है, सौ मीटर लंबी सड़क बन रही है, ठीक है। अब देखिए फटाफट, एक जीरो एक दो जीरो गया, दो से दो गया, एक बचा ना, एक बराबर कितना करेंगे, एक जीरो एक जीरो गया, यानी एक बट कितना डी टू बटे टेन बचा। टेन को इधर कर दें कितना जाएगा, डी टू बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, दस आ जाएगा। अब is the right answer, correct answer क्या है, कितना समय लगाएगा? अरे भैया दस महिलाएं जब सौ मीटर में सड़क बनाने में कितना दिन लगाएंगी, दस दिन ही लगेंगे, क्योंकि आपका सड़क भी तो घट रहा है, ठीक है। ये समझने वाली बात है दोस्तों। जब बीस महिलाएं दस दिन में दो सौ मीटर का सड़क निर्माण करती हैं तो महिलाएं जब दस हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये ध्यान नहीं देते हैं कि आपकी सड़क जो दो सौ मीटर बन रही थी, अगर दो सौ मीटर ही बनाना पड़ता तो पांच महिलाएं लग सकती हैं, ठीक है, पांच दिन वक्त लग सकता है, ठीक है। पांच दिन वक्त कैसे लग जाएगा भैया, कैसे लग जाएगा, हैं? क्योंकि सड़क तो कम हो रही है सौ मीटर। जब बीस महिलाएं दो सौ मीटर का सड़क निर्माण करती हैं दस दिन में, तो दस महिलाएं पाँच दिन में कर लेंगी? नहीं कर पाएंगी। कितने दिन में करेंगे, दस दिन में करेंगी। आज का करेक्ट ऑप्शन बी, ठीक है। जो गलती करे हैं अभी तक वो गलती अब आपको नहीं करना है। और फटाफट video पसंद है तो लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को विजिट या सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी हम सिलेबस आपको पढ़ा रहे हैं वो आप तक नोटिफिकेशन इन बॉक्स में यूट्यूब पर मिल जाए। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।